बारह हज़ार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती की सुनवाई खत्म हो चुकी है। जी हाँ, चार बजकर दस मिनट हो चुके हैं और अपडेट आ चुकी है। क्या क्या चीज़ें हुई हैं हम आपको बता देते हैं। देखिए, लंच तक मैंने आपको अपडेट कर दिया था कि लगातार माथुर साहब बहस कर रहे थे और लंच के बाद भी उन्होंने अपनी बहस को कंटिन्यू रखा। लगभग तीन बजकर पच्चीस तीस मिनट तक वो लगातार बहस करते रहे। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि अमेन त्रिपाठी जी हैं इक्यावन की तरफ से, वो भी बहस करेंगे। उन्होंने भी बहस की दस पंद्रह मिनट। फिर मैंने बताया था कि एक और हैं, ठीक है, मल्होत्रा सर इक्यावन के हैं, वो भी बहस करेंगे। उन्होंने भी दस पंद्रह बीस मिनट लगभग बहस की। तो इक्यावन के जो अचयनित के जितने भी अधिवक्ता थे उनकी बहस पूरी तरह से कंप्लीट हो गई। तो आज इक्यावन का पूरी तरह से काम ओके हो गया, जीरो का चयनित का ओके हो गया, अचयनित का ओके हो गया, और इक्यावन में चयनित का भी ओके हो गया और अचयनित का भी ओके हो गया, सब कुछ सारी बहस पूरी हो गई। अब जो है लगभग तीन बजकर पचास पैंतालीस पैंतालीस पचास मिनट के आसपास जो है सरकार की बहस शुरू हो गई थी। लेकिन दोस्तों कंफर्म हो चुका था कि आज बहस पूरी नहीं हो पाएगी, क्योंकि सरकार भी अपना पक्ष मजबूती से रखेगी, क्योंकि डबल बेंच है, ठीक है। तो कम से कम सरकार को भी एक घंटा तो चाहिए ही चाहिए। अगर लंच के बाद सरकार पक्ष रखती तो शायद मामला आज निपट जाता। लेकिन दोस्तों 20-25 मिनट मिले थे, पंद्रह ही बीस मिनट लगभग, तो इस दौरान से सरकार अपना पक्ष रख रही थी, लेकिन कोर्ट उठ गई है। और जैसा कि आप सभी को पता है कल अवकाश है, ठीक है, फिर यहाँ पर शुक्रवार, शनिवार, रविवार सब अवकाश है। अब तीन तारीख को पुनः कोर्ट खुलेगी और तीन तारीख को दोस्तों अब मामला सुना जाएगा और उस दिन अब ऑर्डर रिजर्व हो जाएगा, क्योंकि अब केवल सरकार को पक्ष रखना है बस, और कुछ चीज़ें नहीं होनी है। तो अब आपको तीन अक्टूबर तक लगभग पाँच दिन इंतज़ार करना पड़ेगा। बाकी अभी जो कोर्ट ऑर्डर आता है और तीन अक्टूबर को किस नंबर पर सुनवाई होगी, जो जो चीज़ें आती हैं वो अगले वीडियो के माध्यम से बताई जाएंगी। क्या क्या चीज़ें कोर्ट में हुई हैं, अगर वो चीज़ें निकल कर आएंगी तो भी आपको अपडेट किया जाएगा। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें।